Hey what is up guys जी हाँ ये सारे gadgets जो आप देख रहे हैं, ये हैं टॉप फाइव car gadgets जो कि हमने मंगाया है flipkart के थ्रू और ये सारी चीज़ें काफ़ी काम की हैं और अगर आप भी यूज़ करेंगे तो आपका ड्राइविंग एक्सपीरियंस काफ़ी नेक्स्ट लेवल हो जाएगा। तो चलिए दिखाते हैं क्या कुछ हमने बाई किया है और कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब गाइस ये जो पहला गैजेट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके कार के लिए, क्योंकि भाई ये है एक डैश कैम और ये काफ़ी वेल नोन ब्रांड की तरफ से आता है, इसको हमने चूज़ किया है। तो ये है क्यूबो का smart dash cam pro X. अब गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन किया गया है क्यूबो जो कि ब्रांड है और यहाँ पे जो मॉडल नंबर है वो, और यहाँ पे एक इमेज बनी हुई है कि ये डैश कैम किस तरह से आपको देखने को मिलेगा। और अच्छी बात यह है कि आप इसको ऐप से भी कंट्रोल कर सकते हैं, सारे इवेंट्स मतलब क्या कब कैसे हुआ, तो सारी वीडियोस आप यहाँ पे भी देख पाएंगे। इसके अलावा बैक साइड में आपका यहाँ पे स्पेस ग्रे कलर है जो ये डैश कैम है। बाकी यहाँ मंथ ऑफ मैन्युफैक्चरिंग अगस्त 2023, तो ये काफ़ी लेटेस्ट है। बाकी यहाँ पे एमआरपी मेंशन किया गया है, बट flipkart पे जो भी प्राइस होगा उसका लिंक मैं दे दूंगा, तो आप जाके चेक कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे कुछ फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे कि फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, 360 आप इसको रोटेट कर सकते हैं, सुपीरियर नाइट विजन है, टाइम लैप्स वीडियो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, वाइड एंगल व्यू भी है, और यहाँ पे वन टीबी तक का एसडी कार्ड सपोर्ट करता है। सबसे पहले दिया गया है एक कार्ड जहां पे आपको क्यूआर कोड मेंशन किया गया है, तो बेसिकली इसको स्कैन करके आप क्विक स्टार्ट गाइड एक्सेस कर सकते हैं और ये वाला क्यूआर आप स्कैन करेंगे तो इसका ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइज यहाँ पे एक सॉकेट मिलता है जो कि आपके 12 वोल्ट डीसी में जाएगा और सामने यहाँ पे यूएसबी टाइप ए पोर्ट मिलता है जिसके थ्रू आप इसको चला सकते हैं। बाकी गाइज यहाँ पे ये जो डैश कैम है ये दिया गया है और इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। तो डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी प्रीमियम फील आ रहा है। सो ये है एक विंड स्क्रीन गार्ड। इसके अलावा यहाँ पे एक चीज़ और मिलती है जो कि है ये एक डबल साइडेड टेप। इसके अलावा एक केबल मिलती है जो कि काफ़ी बड़ी है। यहाँ पे आपको मिलता है एक स्लॉट जो कि है एसडी कार्ड स्लॉट और ये अप टू वन टीबी तक का एसडी कार्ड सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे पुट कर देते हैं इसके अंदर एसडी कार्ड और सिंपली आपको प्रेस कर देना है, ये लॉक हो जाएगा। उसके बाद आपको 12 वोल्ट सॉकेट के अंदर ये पुट करना है और यहाँ पे आपको कनेक्ट कर लेना है अपना क्यूबो का डैश कैम। यहाँ पे एक एलईडी लाइट जल जाएगी, इसका मतलब पावर आ चुका है और सिंपली आपको प्लेस कर देना है अपने विंड स्क्रीन के ऊपर। अब गाइस ये हमारा सेकंड प्रोडक्ट और ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। बेसिकली ये एक mobile holder भी है और साथ में एक वायरलेस charger भी है, तो दो काम एक साथ करता है। इस बॉक्स के अंदर इतनी सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। सबसे पहले एक USB type A to type C cable है, यहाँ पे कुछ आपको क्विक स्टार्ट गाइड मिलती है और ये क्यूआर स्कैनर मिलता है, तो इसको स्कैन करके आप इसको रीड कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे वन ईयर की वारंटी भी है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी गाइज यहाँ पे ये है आपका कुछ अटैचमेंट और ये है आपका mobile holder. जी हाँ, दोनों पार्ट्स को आपस में आपको कनेक्ट कर लेना है और देख सकते हैं कि प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है और इसमें आपको वायरलेस चार्जिंग भी देखने को मिल जाती है। कुछ इस तरीके से आपको स्टिक करना है अपने विंडशील्ड के ऊपर, उसके बाद आपको प्रेस कर देना है। ये काफ़ी अच्छे से स्टिक हो जाता है और सिंपली कुछ इस तरीके से आप अपने फ़ोन को इस पर रख सकते हैं। ये काफ़ी अच्छे से होल्ड करता है। उसके बाद आप अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं। और गाइज इसमें वायरलेस चार्जिंग भी देखने को मिल जाती है और देख सकते हैं ये काम भी करती है। अब गाइज जो अगला गैजेट है ये देखने में आपको काफ़ी छोटा लग रहा होगा, बट ये काफ़ी बड़े-बड़े काम कर सकता है। तो भाई बॉक्स के अंदर आपको दिया गया है एक magnetic holder और कुछ अटैचमेंट्स जो कि आपके काम में आएंगे इसको यूज़ करने के टाइम पे।
जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो दो प्लेट्स दी गई हैं जो कि मेटेलिक हैं और इनको आपको पेस्ट करना है अपने फ़ोन के ऊपर। अब गाइस यहाँ पे पेस्ट करना है आपको इसको अपने कार के ऊपर, लेकिन उसके पहले एक चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पे जो अल्कोहल पैड दिया गया है बेसिकली ये एक वाइप है, तो जो डस्ट होती है उसको आपको रिमूव करना है इसके थ्रू, हल्का सा रब करेंगे। उसके बाद अगर आप पेस्ट करेंगे तो यहाँ पे जो एडहेसिव है, जो डबल साइडेड टेप है, वो काफ़ी अच्छे से स्टिक होगा। उसके बाद जैसे ही आप अपना फ़ोन इस पर टैप करेंगे बहुत ही अच्छे से ये स्टिक कर लेता है, चूंकि ये मैग्नेटिक है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो एज सच आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब गाइस जो अगला प्रोडक्ट है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ये आपकी कार को बेड में कन्वर्ट कर देगा। बेसिकली ये एक एयर बेड है और भाई यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक एयर पंप भी दी गई है, तो बेसिकली इसके थ्रू आप इसमें एयर फिल कर सकते हैं, तो आपको मैनुअली कोई चीज़ नहीं करनी है। इसके अलावा भाई यहाँ पे दो पिलो भी दिए गए हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और एक आपको देखने को मिल जाता है ये एक कैरी बैग। बाकी भाई यहाँ पे एक चीज़ और है, पंचर रिपेयर किट भी है, तो अगर इनकेस पंचर हो जाता है तो आप इससे इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली ये है इलेक्ट्रिक एयर पंप और इसको आपको प्लग इन करना है 12 वोल्ट सॉकेट के अंदर। तो ये स्टार्ट हो चुका है, पावर यहाँ पे आ चुकी है। अब गाइज यहाँ पे कुछ अटैचमेंट्स आपको दिए गए हैं जिसके थ्रू आपको उसमें हवा फिल करनी है। अब गाइज यहाँ पे आपको प्लग करना है इसके अंदर और यहाँ पे जो पावर स्विच है इसको आपको ऑन कर देना है। अब गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो जो लेवल है कार का वो सीट के लेवल में आ चुका है, जो यहाँ पे गैप रहता है वो फिल हो चुका है। अब गाइज यहाँ पे एक जो सेकंड वॉल्व दिया है इसके अंदर हवा फिल करनी है। तो ये हमारा car air bed रेडी है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है और इसको आप जैसा चाहें वैसा यूज़ कर सकते हैं। एक पावर नैप के लिए तो काफ़ी बढ़िया है। और गाइस जो अगला प्रोडक्ट है ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक है और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है और काफ़ी काम का भी है। बेसिकली अगर आपके कार में कोई भी म्यूजिक सिस्टम नहीं है या फिर काफ़ी ओल्ड वाला म्यूजिक सिस्टम है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली ये एक car android display है जहाँ पे आपको मैप्स का एक्सेस मिल जाएगा, यूट्यूब का एक्सेस मिल जाएगा, गाने वगैरह आप प्ले कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो बेसिकली ये आता है साउंड बोस की तरफ से और इसमें आपको इनबिल्ट एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता है। टू जी बी की रैम है, सिक्सटीन जी बी की ऑनबोर्ड स्टोरेज देखने को मिल जाती है। और गाइस ये जो डिस्प्ले है ये है एक I P S display जो कि फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन को सपोर्ट करता है और यहाँ पे आपको स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे कुछ ऐप्स की तो ऐप्स भी ये सपोर्ट करता है, लाइक यहाँ पे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, लिंक्डइन है और भी बहुत सारी चीज़ें ये सपोर्ट कर लेता है। तो बेसिकली यहाँ पे ओपन करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ अंदर चीज़ें दी गई हैं। तो जैसे ही इसको ओपन करते हैं सबसे पहले यहाँ पे काफ़ी अच्छे से पैक किया गया है, कुछ यहाँ पे रैप दिया गया है और इसको हम निकालते हैं। तो बेसिकली ये कुछ केबल्स और कनेक्टर्स दिए गए हैं जो कि आपके कार में इंस्टॉल करते वक्त काम आएंगे और साथ में आपको देखने को मिलता है साउंड बॉस का एंड्रॉयड डिस्प्ले।
अब गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है, जो कि है नाइन इंच और यहाँ पे आपको माइक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है मतलब आप इसके थ्रू कॉल भी कर सकते हो। और यहाँ पे एक स्विच दी गई है जहाँ पे आप रीसेट कर सकते हो। साथ में यहाँ पे पावर बटन है, होम बटन है, बैक बटन है, वॉल्यूम प्लस और माइनस बटन आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे साउंड बोस की ब्रांडिंग है और अगर आप इसके साइड में देखेंगे तो फ्रेम काफ़ी पतला है। बैक में आप देखेंगे तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन के लिए कुछ सॉकेट्स दिए गए हैं जिनका यूज़ आप इंस्टॉलेशन के टाइम में कर सकते हैं। सो गाइस ये थे टॉप फाइव car gadgets जो कि हमने पिक किए थे इस वीडियो के लिए। आई होप कि आपको यूजफुल लगा होगा। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं किसी भी प्रोडक्ट में तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप जाके परचेज कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो यार हिट दैट लाइक बटन और ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।